हेलो एवरीवन, तो चलिए आज का क्लास स्टार्ट करते हैं SP Bakshi का Synonyms-Antonyms Part-50. उनचास पार्ट देख चुके हैं हम लोग, ये पचासवां पार्ट है और बहुत ही करीब है हम लोग पूरा इस सीरीज़ को कंप्लीट करने के, बहुत ही करीब हैं। ठीक है, तो चलिए देखते हैं फर्स्ट वर्ड क्या है, पैलिएट। पैलिएट का मतलब क्या होता है, तो इसका मतलब होता है घटाना, घटाना, किसी चीज़ को कम कर देना। ठीक है, तो घटाना इसका आ, मतलब होता है पैलिएट का। सिनोनिम देख लीजिए क्या है, तो सिनोनिम है एक्सटेनुएट। तो एक्सटेनुएट का क्या मतलब होता है, तो इसका मतलब होता है शांत करना या फिर हल्का करना, है ना, शांत करना या फिर हल्का करना और घटाने के सेंस में है ना। मान लिया जाए दर्द घटाना, तो एक्सटेनुएट पैलिएट दोनों बोल सकते हैं। ठीक है, मॉडरेट है, मॉडरेट का मतलब होता है घटाना, है ना, काफ़ी सीमित रखना, मॉडरेट रखना और कम करना, है ना। फिर एलिविएट, एलिविएट का मतलब भी होता है कम करना और सोफन, है ना, सोफन, सॉफ्टन जैसे भी पढ़ना है आपको, सोफन पढ़िए ज़्यादा अच्छा रहेगा। सोफन का मतलब होता है मुलायम करना या फिर नरम करना, बात समझ रहे हैं, तो हल्के करने के सेंस में सोफन है इसका सिनोनिम। फिर एंटोनिम इसका डिनाउंस, तो डिनाउंस का मतलब होता है धमकाना, है ना। फिर कंडेम, कंडेम का मतलब है निंदा करना। फिर रेप्रोच, रेप्रोच का मतलब है दोष लगाना या फिर गाली देना, है ना। रेप्रीहेंड, रेप्रीहेंड का मतलब भी होता है किसी पर दोषारोपण करना। और ये जो है आपका रेप्रीहेंड, है ना, रेप्रीहेंड का मतलब क्या होता है, दोषारोपण करना किसी के ऊपर। और इसी तरह से मिलता जुलता एक वर्ड है एप्रीहेंड, तो एप्रीहेंड का मतलब क्या है, तो डराना, है ना, डरना या फिर आशंका करना, दोनों होता है, भय भी होता है इसका। ठीक है, फिर एक इसी तरह का है रेप्रीहेंड, रेप्रे R A R E H E N D, reprehend. Reprehend का मतलब है फटकारना, किसी को डांटना। ठीक है, तो ये सारे वर्ड्स थे इससे मिलते जुलते रेप्रीहेंड से। और नेक्स्ट वर्ड क्या आपका, नेक्स्ट वर्ड है आपका प्लेसिड। प्लेसिड का मतलब देखिए क्या कह रहा है, प्लेसिड, है ना, तो प्लेसिड का मतलब होता है शांत करना, है ना, शांत बोल सकते हैं इसको, प्लेसिड। प्लेसिड का मतलब शांत या फिर सौम्य, है ना। इसका सिनोनिम है ट्रांक्विल। ट्रांक्विल का मतलब भी होता है शांत, काम का मतलब भी होता है शांत, कंपोज का मतलब भी शांत होता है, और अनरफल्ड, अनरफल्ड का मतलब भी शांत होता है। फिर इसका एंटोनिम है टर्बुलेंट। टर्बुलेंट का मतलब उग्र हो जाना, है ना, जैसे बाढ़ का उग्र हो जाना, टर्बुलेंट होना, है ना। फिर होस्टाइल, होस्टाइल का मतलब भी शत्रुतापूर्ण होता है, फिर प्रतिकूल होता है, प्रतिकूल, है ना। आपका आपका कोई ऐसा सिचुएशन है जो होस्टाइल है, तो वो क्या हो रहा है, आपके प्रतिकूल है वो, है ना, शत्रुतापूर्ण भी बोलते हैं, प्रतिकूल भी बोलते हैं, बिल्कुल अनुकूल ना होना, होस्टाइल होना। फिर है एजिटेटेड, एजिटेटेड का मतलब उत्तेजित होता है। वोलाटाइल, वोलाटाइल का मतलब अस्थिर होता है, है ना, अस्थिर।
नेक्स्ट वर्ड है आपका क्वेश्चनेबल। क्वेश्चनेबल का मतलब होता है संदेहास्पद, संदेहास्पद, है ना, मतलब संदेह के दायरे में, संदेह के घेरे में, है ना, डाउट के नज़र से देखना, शंकायुक्त जिसको बोलेंगे। फिर इसका सिनोनिम है असर्टेन। असर्टेन का मतलब अनिश्चित, संदिग्ध, है ना, डाउट, संदिग्ध मतलब डाउट, है ना। डिस्प्यूटेबल, डिस्प्यूटेबल का मतलब होता है विवादास्पद, विवादास्पद, है ना, मतलब विवाद के घेरे में होना। डुबियस, डुबियस का मतलब भी आपका शंकायुक्त होता है। और फिर अनवेरीफी अनवेरीफिएबल, अनवेरीफिएबल का मतलब भी डाउट होता है आपका, है ना, जिसका वेरीफाई नहीं किया जा सकता है, तो डाउट, है ना। फिर इसका एंटोनिम है पॉजिटिव। पॉजिटिव मतलब तो जानते हैं सकारात्मक। फिर ऑथेंटिक, ऑथेंटिक का मतलब ही क्या होता है, तो सच्चा। फिर है रिलायबल, रिलायबल का मतलब विश्वसनीय है। फिर सब्सटेंशियल, सब्सटेंशियल का मतलब ठोस। नेक्स्ट चीज़ देखिए, नेक्स्ट है क्वेल। तो क्वेल का मतलब क्या होता है, तो क्वेल का मतलब होता है शांत करना, बात समझ रहे हैं, इसका मतलब होता है शांत करना। फिर देखिए सिनोनिम है सबड्यूड। तो सबड्यूड का मतलब क्या होता है, जीतना, किसी चीज़ पर जीत हासिल कर लेना, है ना। और इसका दूसरा मीनिंग होता है शांत करना और फिर किसी चीज़ को रोकना। तीनों मीनिंग होते हैं, जीतना पहला, दूसरा शांत करना, तीसरा रोक देना, किसी को रोकना। फिर रेड्यूस है, रेड्यूस का मतलब कम करना, सप्रेस मतलब किसी चीज़ को दबा देना, और एक्सटिंग्विश का मतलब होता है बुझा देना, आग को जैसे बुझा देना, गुस्से को बुझा देना, एक्सटिंग्विश कहलाता है, ठीक है। इसका एंटोनिम है एग्जासब्रेट। एग्जासब्रेट का मतलब होता है तीव्र या फिर तेज करना। एजिटेटेड, एजिटेटेड का मतलब होता है भड़काना। फोमेंट का मतलब भी भड़काना होता है, और इंस्टिगेट का मतलब भी भड़काना होता है। आग को भड़काना बोलें या फिर भीड़ को भड़काना बोलें, एक ही बात है, ठीक है, इसका मीनिंग एक ही है। फिर क्वांट, क्वांट वर्ड का क्या मतलब होता है, तो क्वांट का मतलब होता है विचित्र, काफ़ी विचित्र होना, अजनबी होना, है ना, अजीब सा होना। फिर इसका सिनोनिम है क्वीर, तो क्वीर का मतलब होता है विचित्र। फिर स्ट्रेंज, अच्छा क्वीर से एक चीज़ मुझे याद आता है, आप लोग कमेंट में बताएंगे, ठीक है, इसका मतलब मैं नहीं बता रहा। क्वीर फिश होता है एक ईडियम, इसका मतलब आप लोग बताएंगे कमेंट में अगर आता हो तो। फिर क्वीर, फिर स्ट्रेंज, स्ट्रेंज का मत, आ, मतलब ही क्या होता है, तो स्ट्रेंज का मतलब भी अजनबी होता है। ऑड, ऑड का मतलब भी अजीब होता है। रेडिकुलस, रेडिकुलस का मतलब भी हास्यास्पद होता है, विचित्र होता है, ठीक है। फिर इसका एंटोनिम है फेमिलियर। फेमिलियर का मतलब होता है परिचित। यूजुअल का मतलब भी होता है सामान्य। कॉमन का मतलब भी सामान्य, और नॉर्मल, नॉर्मल का मतलब भी सामान्य। फिर चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वैक। क्वैक का क्या मतलब होता है, तो क्वैक का पहला मतलब होता है नीम हकीम, है ना। और ये बतख जो होता है बतख के आवाज़ को भी क्वैक बोलते हैं, क्वैक क्वैक, है ना। तो नीम हकीम होता है इसका मतलब, नीम हकीम से क्या मतलब होता है, इसका अर्थ क्या होता है? तो इसका अर्थ होता है ठग विद्या करने वाले लोग। ठग विद्या करने वाले लोग को बोलते हैं नीम हकीम। मतलब आता कम है और आपको सुझाव ज़्यादा देकर चले जाते हैं और आपसे कुछ पैसे ऐंठ लेते हैं, ठग लेते हैं। बात समझ रहे हैं? ये पाखंडी लोग आएंगे और ऐसी ऐसी बड़ी बड़ी बातें करेंगे जैसे लगता है वही एम बी बी एस करके आया हो, है ना, और थोड़ा सा आपको नीम हकीम करके कुछ छोटी मोटी दवा दे करके चला जाता है पैसे ठग करके। तो ऐसे लोगों को बोलते हैं क्वैक नीम हकीम, है ना। एक इसी से होता है ना, नीम हकीम खतरे में जान, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं a little knowledge is a dangerous thing, है ना। तो वही नीम हकीम का इंग्लिश होता है, वर्ड होता है क्वैक, ठीक है। फिर इसका सिनोनिम है इम्पोस्टर। इम्पोस्टर का मतलब भी पाखंडी होता है, डिसीवर का मतलब भी धोखेबाज होता है, और डिसेम्बलर, डिसेम्बलर का मतलब भी छली होता है, कपटी होता है। फिर है नेव, नेव का मतलब धूर्त होता है, फिर दुष्ट इसको बोल सकते हैं ना, धूर्त या फिर दुष्ट। फिर इसका एंटोनिम अपराइट, अपराइट का मतलब होता है ईमानदार, सच्चा। फिर है अनफिंड, अनफिंड का मतलब भी ईमानदार, सच्चा होता है। ट्रेंड, ट्रेंड का मतलब भी प्रशिक्षित होता है। ट्रेंड और क्वैक, क्वैक मतलब नीम हकीम, ट्रेंड मतलब काफ़ी ट्रेनिंग लेकर आया हो, काफ़ी प्रशिक्षण लेकर आया हो, है ना, काफ़ी पढ़ा लिखा व्यक्ति हो। और ये क्वैक लोग काफ़ी कम पढ़े लिखे होते हैं, शो ऑफ ज़्यादा करते हैं। फिर जेन्यून, जेन्यून मतलब सच्चा। नेक्स्ट वर्ड आपका क्वीबल। क्वीबल का मतलब होता है वक्रोक्ति, है ना, वक्रोक्ति। वक्र मतलब क्या होता है, देखिए इसका मैं लिख ही देता हूँ पूरा, वक्रोक्ति। अगर इसका संधि विच्छेद करेंगे आप हिंदी में तो आपको क्या मिलेगा, एक तो मिलेगा वक्र प्लस उक्ति, है ना। तो उक्ति मतलब बात होता है, सेंटेंस होता है। वक्र मतलब घुमा फिरा, है ना, टेढ़ा मेढ़ा। तो वक्र उक्ति दो चीज़ों से मिला है। मतलब क्विबल का मतलब है घुमा फिरा कर बातें करना, समझ रहे हो। तो ऐसे कौन लोग करते हैं, जो लोग बहाना बनाते हैं। तो इसका दो मीनिंग हो गया, पहला तो वक्रोक्ति का मतलब घुमा फिरा कर कहना, फिर बहाना बनाना, बात समझ रहे हैं। फिर है सिनोनिम इक्विवोकेट, इक्वी मतलब इक्वल, वोकेट मतलब बोलना, मतलब दो बातें वो कह रहा है, एक ही बातें वो कहना चाह रहा है लेकिन दो अलग अलग अर्थों में कहना चाह रहा है, जिससे स्पष्ट आपको समझ में नहीं आता हो कि वो आखिर टू दी पॉइंट बोलना क्या चाह रहा है, बात समझ रहे हैं। तो इससे लोग लोगों में क्या होता है, कन्फ्यूजन क्रिएट होता है, तो इक्विवोकेट कहलाता है वो। इक्विवोकेट का मतलब होता है घुमा फिरा कर बातें कहना, बात समझ रहे हैं। फिर प्रीवेरिकेट, प्रीवेरिकेट का मतलब भी क्या होता है आपका, तो झूठ बोलना भी होता है और बहाना बनाना भी होता है। फिर इवेड, इवेड का मतलब क्या होता है, तो टाल मटोल करना या फिर बहाना बनाना। फिर डिसेंबल, डिसेंबल का मतलब भी बहाना बनाना होता है। फिर इसका एंटोनिम है अनफिन, अनफिन तो यहाँ भी आया था अनफिंड पिछले वर्ड में, है ना। तो अनफिन का क्या मतलब होता है, तो अनफिन का मतलब होता है सच्चा, सरल, है ना। प्लेन का मतलब काफ़ी सरल व्यक्ति, सादा व्यक्ति, है ना। स्क्रूपलस, स्क्रूपलस का मतलब होता है विवेकी या फिर ईमानदार। फिर है कंसेंसियस, तो कंसेंसियस का मतलब क्या होता है, तो कंसेंसियस का मतलब होता है न्याय, है ना, या फिर कर्तव्यनिष्ठ, कर्तव्यनिष्ठ भी बोलेंगे इसको, है ना। बिल्कुल ही घुमा फिरा कर बातें नहीं करना, सीधी सीधी बात कहना, वैसे लोग कर्तव्यनिष्ठ होते हैं। फिर है नेक्स्ट वर्ड आपका क्वैश, तो क्वैश का क्या मतलब होता है, तो क्वैश का मतलब होता है दबा देना किसी चीज़ को, है ना। और दूसरा चीज़ होता है, इसका पहला मीनिंग क्या बताए, दबा देना, किसी बातों को दबा देना, है ना, छुपा लेना। और फिर अमान्य घोषित कर देना, किसी चीज़ को अमान्य घोषित करना भी कहलाता है क्वैश। तो देखिए इसका सिनोनिम क्या है, एब्रोगेट। एब्रोगेट का क्या मतलब होता है, तो एब्रोगेट का मतलब भी होता है दबाना, बात समझ रहे हैं, किसी चीज़ को दबा देना। फिर है अन्यूल, ये क्या है, अन्यूल, ये ए नहीं होगा, एनुअल लिखा गया है यहाँ पर, ए नहीं होगा, अन्यूल होगा। तो अन्यूल का क्या मतलब होता है, तो इसका मतलब भी होता है कैंसिल कर देना किसी चीज़ को, है ना, रद्द कर देना, समाप्त कर देना, ठीक है। कैंसिल मतलब फिर रद्द कर देना। रिवोक, रिवोक का मतलब ही क्या होता है, तो रद्द कर देना, समझ रहे हैं, समाप्त कर देना। फिर इसका एंटोनिम अपहोल्ड, अपहोल्ड का मतलब कायम बनाए रखना, कायम रखना। फिर एम्पावर, एम्पावर मतलब सशक्त बनाना। ऑथोराइज, ऑथोराइज का मतलब भी होता है अधिकार देना। और परमिट, परमिट का मतलब भी इजाज़त देना, है ना। नेक्स्ट वर्ड आपका क्वारंटाइन। क्वारंटाइन अभी काफ़ी फेमस है कोरोना वायरस की वजह से, है ना। तो क्वारंटाइन का मतलब क्या होता है, ये दोनों वर्ड फेमस है आजकल, आइसोलेट और क्वारंटाइन। क्वारंटाइन का ये ये आपको वन वर्ड में पूछा जा चुका है, तो क्वारंटाइन को याद रखें। मतलब ऐसे बीमार व्यक्ति जिसको अलग ही कमरे में रखा जाता हो, मिलने जुलने ना दिया जाओ जाता हो, तो वैसे प्लेस को बोलते हैं क्वारंटाइन, है ना। ये वर्ब है खैर। तो क्वारंटाइन का मतलब क्या है, तो पृथक करना, है ना, किसी को अलग रखना। फिर सिनोनिम है इसका आइसोलेट, आइसोलेट का मतलब ही पृथक करना, पृथक रहना, अलग रहना। सेपरेट का मतलब ही अलग रखना और अलग रहना। सेक्लूड, सेक्लूड का मतलब ही पृथक करना। और स्क्रीन्ड, स्क्रीन्ड का मतलब है कि जांच करके अलग रखना, है ना, किसी को जांच कर लेना, स्क्रीनिंग कर लेना, उसके बाद अलग रखना, खास करके बीमार लोगों को। एंटोनिम इसका है ग्रिगेरियस। ग्रिगेरियस का मतलब होता है मिलनसार, बिल्कुल ही अलग नहीं रहना, आइसोलेटेड नहीं रहना, बिल्कुल मिलजुल कर रहना, है ना, झुंड में रहना। फिर एमिएबल, एमिएबल मतलब ही काफ़ी मिलनसार व्यक्ति को एमिएबल बोलते हैं, फ्रेंडली लोगों को बोलते हैं एमिएबल। सोशिएबल, सोशिएबल मतलब आप बिल्कुल सोसाइटी में मिलजुल कर रहते हैं, तो वैसे लोगों को मिलनसार बोला जाता है, सोशिएबल बोला जाता है। फिर है कंपेनियबल, ये क्या है भाई, कंपेनियन एबल, है ना, कंपेनियन एबल, तो इसका मतलब ही हो गया मिलनसार, ठीक है। बोलते बोलते मैं भी कभी कभी लड़खड़ा जाता हूँ, तो आप लोग इसको इग्नोर करें, है ना। काफ़ी तेज़ भी बोलना पड़ता है कम टाइम में, आप समझ रहे होंगे। अगर दस वर्ड मैं करता हूँ तो दस को नाइन से मल्टीप्लाई कीजिए, मतलब टोटल नब्बे वर्ड को बताता हूँ बहुत कम ही वक्त में। तो तेज़ी से बोलने का यही एक थोड़ा सा होता है कि थक भी जाता हूँ और बोलते बोलते लड़खड़ा भी जाता हूँ, तो इसको थोड़ा सा आप लोग इग्नोर करें, है ना। और थोड़ा सा मुझे मेरा मनोबल बढ़ाएं कमेंट में, है ना, बताएं कि अच्छा है या बुरा है या फिर क्या इम्प्रूव करना चाहिए, या फिर कम से कम thanks तो बोलो यार। आप लोग काफ़ी मैं तेज़ बता रहा हूँ, काफ़ी जल्दी से मैं सीरीज़ भी कंप्लीट कर रहा हूँ। एक एक दिन मैं तीन तीन वीडियो भी अपलोड कर देता हूँ कभी कभी। ऐसा भी हुआ कि छः छः वीडियो भी अपलोड किया हूँ, है ना। इस सीरीज़ को कंप्लीट करना आसान बात नहीं है, कितने सारे वर्ड्स हैं पूरे सिनोनिम एंटोनिम, आप बुक खोलेंगे तो आपको पता चलेगा। और एक एक वर्ड का मीनिंग बताना और इतने तेज़ी से बताना, काफ़ी मैं कोशिश किया हूँ अपने तरफ से। तो चलिए ये क्वारंटाइन आपका लास्ट वर्ड था, है ना। तो सबका अब क्या करते हैं, रिकैप करते हैं, आपका रिवीजन करवाते हैं बिना मीनिंग का। तो फर्स्ट वर्ड क्या है, पैलिएट। पैलिएट का सिनोनिम है extenuate, moderate, alleviate, soften. Palliate का एंटोनिम है denounce, condemn, reproach, reprehend. Next word है आपका प्लेसिड। तो प्लेसिड का सिनोनिम है ट्रांक्विल, काम, कंपोजर, अनरफल्ड। फिर प्लेसिड का एंटोनिम है टर्बुलेंट, होस्टाइल, एजिटेटेड, वोलाटाइल। अब बिजली भी आ गई है, वोलाटाइल। फिर है क्वेश्चनेबल। क्वेश्चनेबल का सिनोनिम है अनसर्टेन, डिस्प्यूटेबल, डुबियस, अनवेरीफिएबल। फिर इसका एंटोनिम है positive, authentic, reliable, substantial. Next है क्वेल। तो क्वेल का सिनोनिम है सबड्यूड, रिड्यूस, सप्रेस, एक्सटिंग्विश। फिर क्वेल का एंटोनिम है exasperate, agitated, foment, instigate. Next word है क्वांट। क्वांट का सिनोनिम है queer, strange, odd, ridiculous. Quaint का एंटोनिम है familiar, usual, common, normal. Next word है आपका क्वैक। क्वैक का सिनोनिम है impostor, deceiver, dissembler, knave. Quack का एंटोनिम है अपराइट, अनफीन्ड, ट्रेंड, जेन्यून। फिर है क्वीबल। क्वीबल का सिनोनिम है इक्विवोकेटेड, प्रीवेरिकेट, इवेड, डिसेंबल। क्वीबल का एंटोनिम है unfeigned, plain, scrupulous, conscientious. Next word है आपका क्वैश। नेक्स्ट वर्ड है क्वैश। क्वैश का सिनोनिम है abrogate, annul, annul, cancel, revoke. Quash का एंटोनिम है uphold, empower, authorise, permit. Next word है क्वारंटाइन। क्वारंटाइन का सिनोनिम है isolate, separate, seclude, screened. Quarantine का एंटोनिम है ग्रिगेरियस, एमिएबल, सोशिएबल, कंपेनियनेबल। तो चलिए आज का क्लास यहीं रैप अप करते हैं। Thank you very much.